हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से एक बार हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं फायर क्या होती है, फायर कैसे लगती है, फायर कितने प्रकार के होते हैं, फायर से कैसे बचा जा सकता है तथा Fire Extinguisher को कैसे यूज किया जाता है और किस फायर के लिए कौन से Fire Extinguisher का यूज करना चाहिए, Fire Extinguisher में किस कंपोनेंट का क्या नाम होता है, Fire Extinguisher का वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है, इन तमाम छोटी-छोटी जानकारियां आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सामने लाने वाला हूं। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, तो इस वीडियो को कहीं स्किप मत कीजिएगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, बट यह वीडियो आपको एक बहुत अच्छी खासी जानकारी देकर जाने वाला है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, कमेंट बॉक्स में अपना कीमती सुझाव जरूर दीजिएगा और ऐसे ही तमाम महत्वपूर्ण वीडियो सबसे पहले पाने के लिए मेरे वीडियो के नीचे दिए हुए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस अच्छे टॉपिक को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आग लगती कैसे है। वैसे तो आप सभी लोग आग के बारे में भली भांति परिचित ही हैं कि फायर क्या होती है और फायर लगती कैसे है, लेकिन मैं आपको एक छोटी सी बात यहाँ पे बता दूं कि आग लगने के लिए सबसे अधिक रिक्वायरमेंट किस चीज़ की होती है। तो यहाँ पे दोस्तों एक छोटा सा ट्रायंगल काम करता है जिसको हम fire triangle के नाम से जानते हैं। आग लगने के लिए हमको सबसे पहले रिक्वायरमेंट होती है बर्निंग मटेरियल की। बर्निंग मटेरियल के बाद दूसरा रिक्वायरमेंट हमारा होता है ऑक्सीजन की, यानी O2 की उपस्थिति। यदि आग लगनी, लगनी होगी तो सबसे पहले हमारे पास बर्निंग मटेरियल होना चाहिए, उसके बाद एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन की उपलब्धता होनी चाहिए और थर्ड होता है हीट यानी स्पार्क की। यदि ये तीनों में से कोई भी एक चीज़ अनुपस्थित हो जाता है तो आग नहीं लग पाएगी। आग लगने के लिए यानी fire triangle को कंप्लीट करने के लिए हमको रिक्वायरमेंट होगी बर्निंग मटेरियल की, साथ में ऑक्सीजन की और उसके साथ साथ स्पार्क यानी हीट की। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि ये हमारा fire triangle है और हमको इनमें से आग को यदि बुझाना हो तो इसमें से यदि आप किसी भी एक को हटा देते हैं तो हमारी आग अपने आप एक्सटिंग्विश भी हो सकती है। जैसे मान लीजिए इस fire triangle से मैं अपने ऑक्सीजन O2 को यहाँ से हटा देता हूँ यानी अनुपस्थित कर देता हूँ, तो ओनली बर्निंग मटेरियल और हीट की वजह से आग नहीं लग पाएगी क्योंकि वहाँ पर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होगी। यदि आपके पास ऑक्सीजन है और बर्निंग मटेरियल है बट आपके पास हीट नहीं है, फिर भी इस कंडीशन में आग नहीं लगेगी। यदि मान लीजिए आपके पास हीट भी है और बर्निंग मटेरियल भी है बट ऑक्सीजन नहीं है, इस कंडीशन में भी आग नहीं लगेगी। यदि आपके पास ऑक्सीजन है और स्पार्क यानी हीट है लेकिन आपके पास अगर बर्निंग मटेरियल नहीं है तभी भी इस कंडीशन में आग नहीं लगेगी। तो दोस्तों आप यहाँ पे सिंपली समझ चुके होंगे कि आग लगने के लिए क्या रिक्वायरमेंट होते हैं और किस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के बाद आग लग जाती है। कोई छोटी आग हो या बड़ी आग हो, उन सब के लिए इस fire triangle का होना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य होता है। तो दोस्तों यहाँ आप समझ गए होंगे कि आग लगती कैसे है। इसके आगे हम बात करेंगे फायर कितने प्रकार के होते हैं।
दोस्तों, जनरली फायर तो पांच प्रकार के होते हैं, मैं आपको विस्तार से इसके बारे में बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा fire ke prakar, फायर कितने प्रकार के होते हैं। उसके बाद मैं प्रत्येक फायर के बारे में आपको इंडिविजुअल बारी-बारी से विस्तार से बताऊंगा कि कौन सा फायर किस Extinguisher के साथ बुझाया जाता है, कौन से फायर को कहाँ, कौन सा फायर कहाँ पे लगता है, ये तमाम जानकारियाँ मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा फायर कितने प्रकार के होते हैं। फायर जनरली पांच प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला फायर होता है जनरल फायर, दूसरा होता है ऑयल फायर, तीसरा होता है गैसेस फायर, चौथा होता है इलेक्ट्रिकल फायर और पांचवा होता है मेटेलिक फायर, जिसको हम ए, बी, सी, डी और ई से डिनोट भी कर सकते हैं। यानी जनरल फायर को हम ए से डिनोट कर सकते हैं, ऑयल फायर को बी से डिनोट कर सकते हैं, गैसेस फायर को सी से डिनोट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल फायर को डी से डिनोट कर सकते हैं और मेटेलिक फायर को ई से डिनोट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे आप general fire, oil fire, gases fire, metallic fire और इलेक्ट्रिकल फायर को याद करने में आपको भूल भी सकते हैं। आपको ए बी सी डी तो याद हो जाएगा, बट आपको general fire, oil fire, gases fire, metallic fire और इलेक्ट्रिकल फायर यदि आप भूल जा रहे हैं तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिसका नाम है जी ओ जी ई एम, जिसको आप पढ़ सकते हैं गो गेम। यहाँ जी का मतलब होगा जनरल फायर, ओ का मतलब होगा ऑयल फायर, इस जी का मतलब होगा गैसेस फायर, ई का मतलब होगा इलेक्ट्रिकल फायर और एम का मतलब होगा मेटेलिक फायर। तो जी ओ जी एम की मदद से आप याद कर सकते हैं general fire, oil fire, gases fire, electrical fire और मटेरियल फायर के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आप तो समझ गए होंगे फायर कितने प्रकार के होते हैं। अब मैं आपको बारी-बारी से सारे फायर के बारे में विस्तार से बताना शुरू करूंगा। अब हम बात करने वाले हैं जनरल फायर के बारे में। जनरल फायर क्या होती है? नॉर्मली जो भी आग आपको वुडन में, कपड़े में, प्लास्टिक में या घर में जो भी छोटी-मोटी आग लगती है वो सारी आगें जनरल आग होती हैं। जनरल फायर को बुझाने के लिए हमको साइंटिफिक तरीके से ए ट्रिपल एफ Extinguisher का यूज करना चाहिए, जहाँ ए ट्रिपल एफ का फुल फॉर्म होता है एक्वायर फिल्म फॉर्मिंग फोम। ये जो ए ट्रिपल एफ Extinguisher होता है इसमें 9 लीटर का सिलेंडर होता है जिसमें 8.45 लीटर वाटर होता है और 0.55 लीटर ए ट्रिपल एफ का सॉल्यूशन होता है, जहाँ ए ट्रिपल एफ का मतलब होता है एक्वायर फिल्म फॉर्मिंग फोम। इसमें 60 ग्राम का सी ओ टू कॉटेज भी लगा होता है ए ट्रिपल एफ Extinguisher में। इसको यूज करने के लिए हमको इसके नोब पे एक जोर से प्रेस करना होता है, तो सी ओ टू का जो कॉटेज होता है वो नीचे Extinguisher में ड्रॉप हो जाता है और वो सी ओ टू इतना तगड़ा प्रेशर क्रिएट करता है कि ए ट्रिपल एफ का जो सोल्यूशन होता है वो पानी में पूरी तरह से मिल जाता है और इतना अच्छा प्रेशर उसके अंदर उत्पन्न होता है कि उसकी नोज से एक फोम निकलने लगता है और उस फोम की मदद से हम चाहें तो जनरल फायर को बुझा सकते हैं। दोस्तों, आपके मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि क्यों हम आग को पानी से बुझा सकते हैं या नहीं बुझा सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, हम पानी से बहुत ही आसानी के साथ आग को बुझा सकते हैं, क्योंकि मैंने आपको एक fire triangle वीडियो के शुरुआत में बताया था कि आग को बुझाने के लिए हमको किसी भी एक एलिमेंट को हटाने की ज़रूरत होती है। यदि आप ऑक्सीजन, हीट या बर्निंग मटेरियल में से किसी भी एक को हटा देते हैं तो आपकी आग बुझ जाती है। तो आप जैसे ही पानी को आप फेंकते हैं आग के ऊपर, तो वहाँ पे जो हमारा बर्निंग मटेरियल में जो आग लगी होती है वो बुझ जाती है। तो आप हीट को कम कर देते हैं, पानी फेंक कर आप आग की हीट को कम कर देते हैं और हीट जब ख़त्म हो जाती है तो आग ऑटोमेटिक बुझ जाती है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे एक सोचने वाली बात यह है कि क्यों कुछ आगों में पानी का यूज करने से लोग मना करते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, बट ये वीडियो आपको एक अच्छी नॉलेज दे के जाने वाली है, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। दोस्तों, यदि मान लीजिए कोई एक ऐसी आग लगी है आपके घर में जिसका टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा हो, जैसे मान लीजिए कोई जनरल आग लगी जिसकी वजह से आपके घर की दीवारें जलने लगी, इतनी ज़्यादा आग हो गई, तो वहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो सकता है। नियर अबाउट टेम्परेचर अगर आपका 2000 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा है, उस कंडीशन में हमको आग में पानी का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो पानी होता है वो उसका जो साइंटिफिक फार्मूला होता है एच टू ओ होता है। यहाँ पे हाइड्रोजन के दो अणु होते हैं और ऑक्सीजन का एक अणु होता है। जब हाई टेम्परेचर में हम एच टू ओ को जब हम जब हाई टेम्परेचर में जब हम पानी को फेंकेंगे तो ये एच टू होता है, ये एच टू प्लस ओ में डिवाइड हो जाएगा, एच टू प्लस ओ में डिवाइड हो जाएगा जब हाई टेम्परेचर में आप इसको फेंकते हैं। तो यहाँ पे जो एच टू होता है वो ईंधन का काम करने लगता है और ऑक्सीजन एक अच्छा एटमॉस्फेयर क्रिएट करता है आग को और तेज बढ़ाने में। इसीलिए अगर कोई टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो कहीं पे तो वहाँ पे हमको पानी फेंक कर आग को नहीं बुझाना चाहिए। अगर आपको सिंपल सा एग्जाम्पल जानना है तो आप देख सकते हैं कोई एक लोहे की छड़ हो जो बहुत ज़्यादा गर्म कर दीजिए, जिसको आप उसके ऊपर एक बार आप पानी फेंकिए, भम सा एक धुएँ का धुएं का और आग का चिंगारी आपको देखने को मिलेगा, जिससे आप पता चलता है कि अगर हाई टेम्परेचर में आप पानी को फेंकते हैं तो वहाँ पे विस्फोट होता है। जो विस्फोट आती है वो ईंधन एच टू के कारण आती है और जो आग के फुहारे आपको दिखाई देंगे वो ओ टू ऑक्सीजन की उपस्थिति के कारण जो हाइड्रोजन ईंधन का काम करता है उसकी वजह से दिखाई देते हैं। इसलिए कभी भी हाई टेम्परेचर में आपको पानी का प्रयोग नहीं करना है। पानी का प्रयोग आप तभी करें जब टेम्परेचर आग का कम हो, आग छोटी हो। जैसे मान लीजिए किसी लकड़ी के दरवाजे में आग लग गया, किसी टेबल में आग लग गई है, कोई ऐसी आग है जिसको देखने में लग रहा है कि आप इसको आसानी से बुझा सकते हैं, वैसी जगहों पे ही पानी का प्रयोग करें। हाई टेम्परेचर वाली जगहों पे पानी का प्रयोग ना करें। अब हम बात करने वाले हैं ए ट्रिपल एफ एक्सटिंग्विशर के बारे में, जिससे हम जनरल फायर को बुझाते हैं। यह कैसा दिखता है, इसके पार्ट का क्या नाम होता है, किस पार्ट को क्या बोलते हैं तथा इसको कैसे ऑपरेट किया जाता है, इसके बारे में मैं अब आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों, आपको ए ट्रिपल एफ तो अभी दिख ही गया होगा कि ए ट्रिपल एफ आपको कैसा दिखता है।
अब मैं इसके पार्ट के बारे में आपको बता देता हूँ। सबसे पहले जो रेड कलर की इसकी जो बॉडी दिखाई देती है, इसको हम ए ट्रिपल एफ Extinguisher का सिलेंडर बोलते हैं। इसके बाद आपको एक यहाँ पे पाइप दिखाई दे रही होगी ब्लैक कलर की, जिसको हम होज बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो सबसे नीचे जो दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं नोजल, जिससे हम ए ट्रिपल एफ फोम को बाहर निकालते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक मीटर दिखाई दे रहा होगा, प्रेशर मीटर दिखाई दे रहा होगा। इसको हम बोलते हैं सी ओ टू का जो प्रेशर होता है, जो सी ओ टू का कॉटेज होता है, वह कितना चार्ज है, उसका प्रेशर यहाँ पे दिखाई देता है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक हैंडल दिखाई दे रहा है, जिसको हम बोलते हैं स्क्वीज हैंडल, जिसकी मदद से हम इसको दबा करके ए ट्रिपल एफ Extinguisher को यूज करते हैं। अब ए ट्रिपल एफ Extinguisher को हमको यूज कैसे करना है, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ पे एक पिन दिखाई दे रही है, इस पिन को निकालना होता है। पिन निकालने के बाद स्क्वीज हैंडल को आपको जोर से प्रेस करना होता है और जो यहाँ पे नोजल है, जो होज का नोजल दिखाई दे रहा है, इसको आपको एक हाथ से कैरी करना होता है और जहाँ पे फायर लगी होती है वहाँ पे स्वाइप मोशन में, यानी एट नॉट के मोशन में इसको स्वाइप करना होता है। दोस्तों यहाँ पे हमको एक बात का विशेष ध्यान देना होता है कि हमको हवा का देख लेना होता है, रुख हवा किस दिशा में बह रही है और आग किस दिशा में लगी हुई है, उस हिसाब से ही हमको इसको ऑपरेट करना चाहिए। जैसे मान लीजिए आग लगी है और हम Extinguisher को ऐसे ऑपरेट कर रहे हैं कि सारे हवा की मदद से हमारा जो Extinguisher का जो फोम है आग तक नहीं पहुंच पा रहा है, तो हमको वहाँ पे हवा की मदद ले लेनी चाहिए, हवा का दिशा पता कर लेना चाहिए, हवा विंड किस स्पीड से बह रही है, किधर बह रही है, उस हिसाब से हमको यूज करना चाहिए आग के ऊपर, जिससे हमारा सारा फोम जो हो आग पे पहुंच जाए। वहाँ पे थोड़ा सा कॉमन सेंस की जरूरत होती है कि जो हम Extinguisher को यूज कर रहे हैं हमारा फोम जो है फायर पॉइंट तक पहुँच पा रहा है या नहीं पहुँच पा रहा है। यहाँ तक दोस्तों आप समझ गए होंगे कि Fire Extinguisher को कैसे यूज करते हैं। अगर अभी भी आपको कुछ इसमें डाउट आ रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। अब इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको बताऊंगा अगले फायर के बारे में। अब हम बात करने वाले हैं क्लास बी फायर के बारे में, जिसको हम ऑयल फायर के नाम से जानते हैं। क्लास बी फायर यानी ऑयल फायर। अब हम आपको बताऊंगा ऑयल फायर होती क्या है, ऑयल फायर लगती किसमें है। सिंपल सी बात है, ऑयल फायर यानी वह फायर जो सभी द्रव्य ज्वलनशील पदार्थों में जो आग लगती है उसको हम ऑयल फायर कहते हैं। जैसे मिट्टी के तेल में आग लग गई, डीजल, पेट्रोल, जैसे ही जितने ज्वलनशील पदार्थ हैं इसमें जो आग लगती है उसको हम ऑयल फायर यानी क्लास बी फायर कहते हैं। अब हम आपको बताएंगे ऑयल फायर से बचने के लिए हमको क्या करना होता है। ऑयल फायर यदि कहीं लग जाती है तो इसको बुझाने के लिए हम कौन से Extinguisher का यूज करेंगे, ये तमाम जानकारियां अब मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों ऑयल फायर से बचने के लिए हम जो Extinguisher का प्रयोग करते हैं उसका नाम होता है ए ट्रिपल एफ, जिसको वीडियो के ऊपर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। दोस्तों यहाँ पे हमको कुछ बातों की सावधानियाँ रखनी होती हैं ए ट्रिपल एफ Extinguisher को यूज करते समय, जो मैं अभी आपको यहाँ पे बता देता हूँ। वैसे यूज करने का तरीका तो मैंने ऑलरेडी पार्ट वन में ही आपको बता दिया है। यहाँ पे कुछ प्रिकॉशन यहाँ पे हमको यह रखने होते हैं कि जब हम ए ट्रिपल एफ Extinguisher को यूज करते हैं तो फायर पॉइंट से हमारी दूरी कम से कम दो मीटर की होनी चाहिए।
क्योंकि इस दूरी के बाद ही हमको फायर फाइट करनी चाहिए, नहीं तो जो आग का फोर्स होता है, जो आग की तेज होती है, जो ज्वलन होती है, उससे हमारी बॉडी जल सकती है, हमारा पार्ट भी जल सकता है। इसलिए ये डिस्टेंस हमको मेंटेन करना चाहिए। और एट ट्रिपल एफ extinguisher को यूज करते समय जो उसका नोजल होता है उसको हमको हमेशा स्वाइप मोशन में घुमाना चाहिए, यानी एट नॉट के मोशन में घुमाना चाहिए, जिससे जो फोम होता है अच्छी तरीके से आग के ऊपर फैलेगा और आग को बुझा देगा। ऑयल फायर में हम एट ट्रिपल एफ extinguisher का यूज इसलिए करते हैं क्योंकि जो इसका फोम होता है ये लाइट वेट होता है, जो ऑयल के ऊपरी सतह पर एक परत बना लेता है और ऊपरी सतह पर परत बना लेने की वजह से जो ऑयल का कनेक्शन होता है ऑक्सीजन के साथ वो कट जाता है और ऑयल फायर को आसानी के साथ बुझाया जा सकता है। तो दोस्तों हमको उम्मीद है कि आपको ऑयल फायर के बारे में यहाँ पे एक जानकारी मिली होगी और आप समझ गए होंगे कि ऑयल फायर को कैसे बुझाया जाता है और किस extinguisher की मदद से बुझाया जाता है। अब वीडियो में आगे हम आपको बताने वाले हैं क्लास सी फायर के बारे में, यानी गैसेस फायर के बारे में। गैसेस फायर क्या होती है, गैसेस फायर को कैसे बुझाया जा सकता है, इसके बारे में मैं अब आपको बताने वाला हूँ। गैसेस फायर यानी क्लास सी फायर, वह फायर जो क्लास सी फायर के अंतर्गत आते हैं गैसेस फायर कहलाते हैं। अब मैं आपको गैसेस फायर के कुछ एग्जांपल दे देता हूं कि गैसेस फायर कहाँ लगती है तथा गैसेस फायर को कैसे बुझाए जाएंगे, इसके बारे में मैं आपको वीडियो के आगे बताऊंगा। तो सबसे पहले जो घर के, हर घर में जो रसोई चूल्हे होते हैं उसमें जो सिलेंडर होता है उसमें जो फायर लगती है उसको हम गैसेस फायर कहते हैं, क्योंकि गैस सिलेंडर के अंतर्गत जो गैस भरी होती है उसका नाम होता है लिक्विड पेट्रोलियम गैस। उसमें जो आग लगती है या उसकी वजह से जो आग लगती है उसको हम गैसेस फायर के नाम से जानते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा गैसेस फायर को बुझाते कैसे हैं। गैसेस फायर को बुझाने के लिए हम dry powder type fire extinguisher instrument का प्रयोग करते हैं। इन extinguisher की मदद से हम गैस के ऊपर एक पाउडर की परत बना देते हैं, जिसकी मदद से जो गैसेस होती हैं वो निष्क्रिय हो जाती हैं, उनका ऑक्सीजन के साथ कनेक्शन सही से नहीं हो पाता है और इसके बाद हमारा जो आग होता है वह बुझ जाता है। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है कि आग को लगने के लिए एक fire triangle का होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप किसी भी एक का कट ऑफ कर देते हैं तो आग बुझ जाती है। तो यहाँ पे जो हम dry powder type fire extinguisher instrument का प्रयोग करते हैं उसकी वजह से हम ऑक्सीजन को निष्क्रिय कर देते हैं और हमारी जो आग होती है, जो गैसेस फायर की जो आग होती है वह बुझ जाती है। हमको उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा कि गैसेस फायर क्या होती है। और गैसेस फायर के एग्जाम्पल में अगर आपसे कोई पूछे तो आप बता सकते हैं कि जो गैस सिलेंडर में आग लगती है वह गैसेस फायर का एग्जाम्पल होता है। जो सीएनजी में जो आग लगती है वो गैसेस फायर का एग्जाम्पल होता है। जो भोपाल गैस त्रासदी में जो विशेष जो विस्फोट हुआ था मिथाइल आइसोसाइनेट की वजह से, वो भी एक गैसेस फायर का एग्जाम्पल है। गैसेस फायर का एग्जाम्पल और हो सकता है जब हाई टेम्परेचर में आप पानी को फेंकते हैं तो वहाँ पे भी जो विस्फोट होता है वो भी गैसेस फायर का एग्जाम्पल होता है। यानी जो भी गैस में जो आग लगती है उसको हम गैसेस फायर कहते हैं। इसका एग्जाम्पल आप समझ गए होंगे। और इसको बुझाने किससे हैं तो इसके बारे में आपको बता दूं, शुष्क पाउडर वाला अग्निशामक यंत्र हिंदी में बोल सकते हैं और इंग्लिश में आप बोल सकते हैं dry powder type fire extinguisher instrument का यूज करके हम गैसेस फायर को बुझाते हैं।
अब हम बात करने वाले हैं इलेक्ट्रिकल फायर के बारे में। इलेक्ट्रिकल फायर को क्लास डी फायर में डिवाइड किया गया है, यानी क्लास डी फायर में वर्गीकृत किया गया है। इलेक्ट्रिकल फायर बहुत ही इंपॉर्टेंट फायर है, इसके बारे में जानना हम सबके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आजकल घरों में सबसे अधिक आग जो लगती है इलेक्ट्रिकल फायर की वजह से लगती है, और यह फायर बाद में जनरल फायर का रूप ले लेती है और यह बढ़ते बढ़ते मेटेलिक फायर का भी रूप ले लेती है। यानी इलेक्ट्रिकल फायर एक ऐसी फायर है जिसकी वजह से कोई भी फायर लग सकती है। जैसे मान लीजिए आपके घर में आज एक जनरल इलेक्ट्रिकल फायर लग रही है तो इलेक्ट्रिकल फायर किसी कंपोनेंट में लग सकती है, यानी किसी बोर्ड में लग सकता है, किसी वायर में स्पार्क होकर उसमें आग लग सकती है, टीवी बोर्ड में आग लग सकता है, फ्रिज के बोर्ड में आग लग सकता है। इसकी वजह से आपके फ्रिज में आग लग सकता है, फ्रिज में आग लगने की वजह से आपके घर में आग लग सकता है, घर में आग लगने की वजह से आपके घर में जो एलपीजी के सिलेंडर रखे हुए हैं उसमें आग लग सकते हैं। यानी इलेक्ट्रिकल फायर की वजह से आपके घर में general fire, gases fire, metallic fire, कोई भी फायर लग सकती है। तो आप समझ सकते हैं इलेक्ट्रिकल फायर कितनी इंपॉर्टेंट है, कितनी महत्वपूर्ण है, इसके बारे में जानना आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों इस वीडियो को कहीं स्किप मत करिएगा, मैं आपको जनरल फायर के बारे में अब विस्तार से जानकारी देने जाने वाला हूं। तो दोस्तों इलेक्ट्रिकल फायर क्यों लगती है, इसके पहले मैं कुछ कारण आपको बता देता हूं। कहीं ना कहीं कुछ हमारी गलतियां होती हैं जिसकी वजह से इलेक्ट्रिकल फायर देखने को मिलता है। जैसे हम कहीं भी कोई वायरिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर हम जो वायरिंग करते हैं उसमें कोई कहीं वायर का कटा पाया जाना, वायर का स्पार्क करना, इस पर हम ध्यान नहीं देते हैं। कोई हम बोर्ड लगा रहे हैं तो अच्छे क्वालिटी का बोर्ड नहीं लगाना, आईएसआई प्रमाणित बोर्ड का यूज़ ना करना, लोकल कंपोनेंटों का यूज करना, ये कहीं ना कहीं आगे चल के फायर का कारण बन जाती है। इसीलिए हमको जो भी कंपोनेंट इलेक्ट्रिकल यूज करने चाहिए एक अच्छे कंपनी से सर्टिफाइड कंपोनेंटों का यूज करना चाहिए। वायरिंग का विशेष ध्यान देना चाहिए, वायर को अच्छी तरीके से दीवार में सिक्योर करना चाहिए ताकि कहीं भी किसी प्रकार का फायर ना हो, स्पार्क ना हो। यहाँ दोस्तों आप तो समझ चुके होंगे कि फायर को, इलेक्ट्रिकल फायर से बचने के क्या उपाय हैं, जो जनरल प्रिकॉशन है जो हर आदमी को करने चाहिए। लेकिन इसके बाद भी अगर इलेक्ट्रिकल फायर लग जाती है तो इसको, इससे कैसे बचा जाएगा, इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो इलेक्ट्रिकल फायर से बचने के लिए जो हम एक्सटिंग्विशर का यूज करते हैं उसको हम सी ओ टू एक्सटिंग्विशर कहते हैं। यह एक सी ओ टू का एक्सटिंग्विशर होता है जो ब्लैक या ऑरेंज कलर के रूप में मार्केट में मिलता है। इसकी जो ड्यूरेशन होते हैं सिक्सटी टू नाइन्टी सेकेंड इसका ड्यूरेशन होता है। लेकिन सी ओ टू एक्सटिंग्विशर को यूज करते समय हमको कुछ प्रिकॉशन का भी ध्यान रखना होता है जो मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि जो सी ओ टू का एक्सटिंग्विशर होता है इसकी जो नोज होती है और नोज के लिए जो पाइप गई होती है वो मेटल की होती है, और सी ओ टू तो जानते हैं एक, इसको हम कोल्ड आइस के नाम से जानते हैं। जब हम सी ओ टू एक्सटिंग्विशर को यूज करेंगे तो जो, जो हम सी ओ टू को कोल्ड आइस के नाम से जानते हैं, और यदि हम नोज को ना पकड़ के हम लोहे की पाइप को पकड़ लेते हैं, पकड़ लेंगे तो उस समय क्या होगा कि जो सी ओ टू पाइप से होते हुए हम जो यूज कर रहे होंगे आग को बुझाने के लिए, उस मेटल को इतना ठंडा कर देगा जिसकी वजह से आपके हाथ में कोल्ड वर्म हो जाएगा और आपका हाथ जल जाएगा। इसलिए कभी भी C O two extinguisher use करते टाइम उसके पाइप को, मेटेलिक पार्ट को नहीं पकड़ना चाहिए। हमको या तो नोच को पकड़ना चाहिए या जो रबड़ की ग्रिप दी हुई है उस ग्रिप को पकड़ना चाहिए, जिससे आप अपने आप को कोल्ड वार्म होने से बचा सकते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि इलेक्ट्रिकल फायर को जनरल फायर में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। दोस्तों, इलेक्ट्रिकल फायर तभी तक इलेक्ट्रिकल फायर होती है जब तक उसमें करंट आ रहा होता है। जैसे मान लीजिए आपके घर में किसी रूम में आग लग गई इलेक्ट्रिकल फायर की वजह से और आप अपने घर की एमसीबी को ट्रिप कर देते हैं, यानी अपने घर में कनेक्शन को कट ऑफ कर देते हैं इलेक्ट्रिकल सप्लाई को, तो आग तो अभी भी वहाँ पे जल रही होगी, क्योंकि वहाँ पे हल्का फुल्का स्पार्क की वजह से जो आग लग गया है वो तो जलता ही रहेगा, लेकिन जो वो अब आग रहेगी वो जनरल इलेक्ट्रिकल फायर से जनरल फायर में कन्वर्ट हो जाएगी, क्योंकि हमने इलेक्ट्रिकल सप्लाई को कट ऑफ कर दिया है तो इलेक्ट्रिकल फायर इलेक्ट्रिकल सप्लाई का काम खत्म हो चुका है। अब यहाँ पे हम उस आग को बुझाने के लिए चाहे तो पानी का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों पानी का यूज आग में नहीं करना चाहिए, क्योंकि यदि आप किसी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट में पानी का यूज करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट पता ही है बहुत छोटे छोटे कंपोनेंटों से मिलकर बने होते हैं, पानी जाने से वो ख़राब हो सकते हैं, इसलिए हमको सी ओ टू का ही यूज करना चाहिए। लेकिन अगर आग बहुत ज़्यादा मात्रा में बड़ी लग गई है और आपके पास बुझाने का कोई साधन नहीं है, आग को कंट्रोल करना है, तो आप सी ओ टू का extinguisher के साथ साथ आप एट ट्रिपल एफ extinguisher का भी यूज कर सकते हैं और बालू सेंड का सेंड भी फेंक कर उस आग को बुझाने की कोशिश कर सकते हैं। हमको उम्मीद है आपको इलेक्ट्रॉनिक फायर के बारे में एक अच्छी खासी जानकारी मिली होगी। इस फायर को हम क्लास डी फायर के रूप में दिखाते हैं, वर्गीकृत करते हैं। इस फायर को, इलेक्ट्रिकल फायर को बुझाने के लिए जो extinguisher का उपयोग किया जाता है उस extinguisher का नाम होता है C O two extinguisher. C O two extinguisher के नाम से जाना जाता है। सी ओ टू extinguisher जो होता है दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है जो दो, दो लीटर का सी ओ टू extinguisher होता है और एक नाइन लीटर का सी ओ टू extinguisher होता है। जो दो लीटर का सी ओ टू extinguisher होता है इसका ड्यूरेशन जो होता है सिक्सटीन टू नाइनटीन सेकेंड का होता है, और जो नाइन लीटर का सी ओ टू extinguisher होता है उसका ड्यूरेशन जो होता है वो सिक्सटी टू नाइन्टी सेकेंड का होता है। यानी आप इसको इतने समय के लिए, इतने ड्यूरेशन के लिए यूज कर सकते हैं। सी ओ टू extinguisher की एक और खासियत होती है कि यह कंट्रोलेबल होता है, इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, यानी इसको नोच को घुमा के हम इसको यूज करते हैं। जैसे हम इसके नोच को ओपन करते हैं सी ओ टू निकलना शुरू हो जाता है और जैसे ही उसको बंद कर देंगे उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन यह एट ट्रिपल एफ extinguisher में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। एट ट्रिपल एफ extinguisher को एक बार यूज कर देने के बाद वह पूरा का पूरा डिस्चार्ज हो जाता है, यानी उसके अंदर जितना भी फोम बनता है वो सारे के सारे फोम रिलीज हो जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों सी ओ टू extinguisher में यही फायदा होता है कि इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। हमको उम्मीद है कि आपको इलेक्ट्रिकल फायर के बारे में एक अच्छी जानकारी मिली होगी। अब हम वीडियो में आगे बात करने वाले हैं मेटेलिक फायर के बारे में कि मेटेलिक फायर क्या होता है, तो मेटेलिक फायर कैसी लगती है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको मेटेलिक फायर के बारे में विस्तार से जानकारी देता हूं। मेटेलिक फायर जो होता है ये क्लास ई फायर के अंतर्गत आता है और मेटेलिक फायर नाम से आप समझ सकते हैं, यदि कोई आग मेटल में लगती है तो जो फायर होती है वो मेटेलिक फायर होती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे सोचने वाली बात है, आप सोच सकते हैं कि मेटल में आग लगेगी तो लगेगी कैसे, लेकिन किसी भी मेटल में आग लग सकती है, लेकिन वहाँ पे टेम्परेचर का बहुत ज़्यादा होना बहुत ही ज़रूरी है। लोहे में भी आग लग जाती है, जब आप लोहे को बहुत ज़्यादा गर्म करेंगे तो लोहा भी लाल हो जाता है, यानी उसमें भी आग लग जाती है। तो जो उसका टेम्परेचर होता है, लेकिन उसको गर्म करने के लिए बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की ज़रूरत होती है।
अब मान लीजिए कि कोई लोहे का बहुत बड़ा स्टॉक है और वहाँ पे सारे लोहों में आग लग गई बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की वजह से, तो अब उसको हम कैसे बुझाएंगे? तो उसको बुझाने के लिए हमको पानी का उपयोग नहीं करना है, क्योंकि हम पानी का उपयोग नहीं करेंगे, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो के ऊपर बता दिया है कि हाई टेम्परेचर पे पानी जो होता है वो दो भागों में डिवाइड हो जाता है, यानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में डिवाइड हो जाता है। और टेम्परेचर कितना होना चाहिए, जो मैंने आपको वीडियो में ऑलरेडी ऊपर बताया हुआ है, आप कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा कि वो टेम्परेचर कितना है। अब मैं दोस्तों आपको बता दूं कि आपको पानी का यूज़ नहीं करना है। मेटेलिक फायर को बुझाने के लिए हमको यूज़ करना है तो डीसीपी का यूज़ करना है। डीसीपी का मतलब होता है ड्राई केमिकल पाउडर। या ड्राई केमिकल पाउडर जो होता है जिसका उपयोग हम करते हैं मेटेलिक फायर, मेटेलिक फायर को बुझाने के लिए, यह एक चूर्ण होता है ड्राई केमिकल पाउडर का, जो जैसे हम इसको फायर के ऊपर डालते हैं या फायर के ऊपर एक मेटेलिक फायर के ऊपर एक परत बना लेती है और उसको ठंडा कर देती है, जिसकी वजह से धीरे-धीरे लोहा ठंडा हो जाता है या मेटल ठंडा होने लगता है और उसकी आग जो होती है बुझने लगती है। हमको उम्मीद है आपको मेटेलिक फायर के बारे में भी यहाँ पे एक अच्छी खासी जानकारी मिली होगी। अब दोस्तों मैं आपसे इस क्रम में कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, कुछ क्वेश्चन के जवाब आपसे पूछूंगा। मैंने एक अच्छा, इतना अच्छा डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए बनाया हुआ है। मैं जानना चाहता हूँ कि आपको इस, इस वीडियो के माध्यम से कितनी जानकारियाँ मिली हैं। तो मैं यहाँ पे आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा, यदि आप इसके सही सही जवाब कमेंट बॉक्स में दे देते हैं तो हमको आपका जवाब देखकर बहुत ही अच्छा लगेगा कि आपको मेरा वीडियो और मेरी मेहनत, अ, समझ में आई है। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।